नमस्कार दोस्तों, मेरी इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप आइडिया वोडाफोन या वी आई सिम का रिचार्ज आप अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन घर बैठे किस तरह से कर सकते हैं। तो इसके लिए हम आपको जो तरीक, जो अभी ट्रिक और जो तरीका आपको बताने वाले हैं, इस तरीके को आप ध्यान से देखिएगा और अच्छे समझिएगा, तभी आप अपने मोबाइल में कर पाएंगे। तो इसके लिए सिंपली अगर आप अपने आइडिया वोडाफोन या वी आई सिम का रिचार्ज करना चाहते हैं तो आपको सिंपली किसी भी मोबाइल में आपको जाना है, जिस भी मोबाइल में इंटरनेट चल रहा है उस मोबाइल में आपको जाना है और वहाँ पर आपको भी आपको भी Online recharge आपको सर्च करना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद आपको भी Online recharge सर्च करना है। किसी भी मोबाइल में आपको गूगल क्रोम में जाना है, जिस भी मोबाइल में इंटरनेट चल रहा हो, और इसको जब आप सर्च करेंगे, भी Online recharge को सर्च करेंगे आप, तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये वेबसाइट ओपन होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर आपको ये वाली वेबसाइट, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे, ये वाली वेबसाइट आपको यहाँ पे ओपन करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं W W dot my V V dot in, आपको ये वाली वेबसाइट, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ये रेड रेड कलर से वी आई लिखा हुआ है, यही वाली वेबसाइट आपको ओपन करना है। आपके पास idea का रिचार्ज करना है तो भी आपको इसी ओपन करना है, भी का है, वोडाफोन का है, सिंपली आपको यही वाली वेबसाइट यहाँ पे आपको ओपन करना है। तो इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपके मोबाइल में वी आई एप्लीकेशन डाउनलोड है तो आपको वी आई एप्लीकेशन देखने में देखने को मिलेगा, तो आपको सिंपली we I application application को सिलेक्ट नहीं करना है, आपको गूगल क्रोम सेलेक्ट करना है। तो गूगल क्रोम को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप गूगल क्रोम सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे नंबर डालने के लिए आएगा। सिंपली यहाँ पे आपको अपना नंबर डाल देना है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे इस तरह से एट नाइन फाइव नाइन इस तरह से आपको नंबर डालना है। जो नंबर पे आप रिचार्ज करना चाहें, अपना या अपने घर में किसी का भी नंबर, अपने यार दोस्त फ्रेंड का किसी का भी नंबर रिचार्ज करना चाहें तो सिंपली यहाँ पे आपको वो नंबर डालना है। और नंबर डालने के बाद देखिए नीचे अगर आपको आपके पास प्लान है तो आप यहाँ पे प्लान सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास प्लान नहीं तो नीचे आपको बहुत सारे प्लान यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्लान देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे हम अभी एक दूसरा प्लान यहाँ पे सर्च करेंगे। जैसे देखिए अभी हमको यहाँ पे अनलिमिटेड प्लान दिखा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप डिस्नी प्लस हॉट स्टार वाले प्लान ये साइड में यहाँ पे आप देखेंगे, ये जगह पे आप यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे आपके लिए रिकमेंडेड कंपनी की तरफ से जो रिकमेंड किए जाते हैं छोटे से छोटा रिचार्ज वो आपके लिए रहता है। यहाँ पे देखिए कम्बो पैक वैलिडिटी का, डाटा का है, आधार का, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मान लीजिए कि हमको यहाँ पे एक सौ उनचास रुपये वाला रिचार्ज करना था, हमको यहाँ पे एक सौ उनचास रुपये के रिचार्ज में हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया है। और सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे हमको पेमेंट करने के ऑप्शन मिल गया है। तो यहाँ पे हमको पेमेंट किस तरह से करना है, अगर आप वैलेट आपके पास फ़ोन पे पेटीएम वगैरह तो आप वैलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, यूपीआई आईडी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या नेट बैंकिंग है तो आप नेट बैंकिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप यूपीआई के सेलेक्ट कर सक, करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी डालनी होगी, पासवर्ड डालना होगा और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल करके आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो आप नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से आपको नेट बैंकिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है। जैसे आप बैंक सेलेक्ट करेंगे तो बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड डालने के लिए आएगा। जैसे आप पासवर्ड डालेंगे तो पासवर्ड डालने के बाद आप नेक्स्ट बटन पे या की सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी बैंक का बैंक आपने सेलेक्ट सेलेक्ट किया था उसका एक पेज ओपन होगा, उसमें ओटीपी डालने के लिए आएगा। सिंपली आप ओटीपी डाल करके आप अपने मोबाइल में जो, जो ओटीपी आता है, जो बैंक में आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा, उसको आप नेट बैंकिंग के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने, आपके पास अगर एटीएम है, डेबिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है तो आप अपने डेबिट कार्ड से भी, एटीएम कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको एडिट क्रेडिट या डेबिट कार्ड पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना एटीएम कार्ड का नंबर डालना है। आपके जो एटीएम कार्ड होता है उसमें चौदह अंक का सोलह अंक का आपका जो एटीएम कार्ड नंबर है तो वो एटीएम कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पे आपको अपनी कार्ड की एक्सपायरी डेट डालना है, आपके कार्ड में दी रहती है। जहाँ पे आपका एटीएम कार्ड का नंबर है तो उसके ठीक नीचे एक्सपायरी डेट रहती है। आपका जो एटीएम कार्ड है उसके ठीक पीछे आपको तीन अंक का सीवीवी नंबर रहता है, तो आपको सिंपली यहाँ पे अपना सीवीवी नंबर डालना है। यहाँ पे देखिए नीचे आपको save this card for faster payment पे यहाँ पे आपको अनटिक करना है, टिक नहीं लगाना है। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें, यहाँ पे टिक नहीं लगाना है आपको। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको प्रोसेस टू पे पे बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपने जिस बैंक का एटीएम होगा और उसमें जो भी आपने मोबाइल नंबर ऐड किया होगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। सिंपली वो ओटीपी डाल करके और आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना करेंगे। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके जो बैंक से बैलेंस कट जाएगा जितने का आपने recharge किया था, और आपके मोबाइल में वो मैसेज प्राप्त हो जाएगा, आपके मोबाइल का जो recharge है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके का इस्तेमाल करके आप अपने मोबाइल से ही बड़ी आसानी से आइडिया वोडाफोन या वी आई सिम का recharge कर सकते हैं घर बैठे। तो दोस्तों मुझे आशा है कि हमने आपको जो जानकारी दी है दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करना।